लगता है पेपा जॉर्ज को थोड़ा ज्यादा ही परेशान कर रही है पेपा तुम जॉर्ज को परेशान कर रही हो यह सच नहीं है ममी मैं उसे बॉल पकड़ना सिखा रही थी मैं खेल जानती हूं जिससे जॉर्ज सीखेगा गेंट कैसे पकड़नी है इसे कहते हैं पिगी इ पकड़े हो जाओ बढ़िया तुम्हें बॉल एक दूसरे की तरफ फेकनी है और मुझे कोशिश करके पकड़ना है मैं हूँ पिगी इन दे मिडल मामी है पिगी इन दे मिडल पकड़ो जोर्ज ओ छूट गई जोर्ज ने बॉल पकड़ ली चापाज जोर्ज अब तुम पैप कोशिश करो जोर्ज ममी के ऊपर से बॉल नहीं प्हेंट पा रहा है रहने दो जोर्ज बॉल मुझे दे दो क्या बात है जोर्ज मैं भी ऐसा कर सकती हूं पैपा जोर्ज की नकल करना चाहती है लेकिन वह बहुत बड़ी है और पंस जाती है बॉल मेरे पास है पैपा अपिगी बनने के तुम्हारी बारी है जोर्ज पकड़ो पकड़ लिया जोर्ज अब तुम बनो पिगी जोर्ज पकड़ो बॉल को पकड़ो जोर्ज पक्लो जोर्ज जोर्ज पक्लो बॉल यहां है जोर्ज लगता है डाड़ी पिग ने कुछ ज्यादा ही कसरत कर ली है अब तुम यहां क्यों आई पैपा ने तुम्हें बताया ना यहां और ब्रेड नहीं है मामी हमारे पास स्ट्रॉबेरी केक है ठीक है अगर केक बच गया तो तुम उन्हें खिला सकती हो मामी पिग का खरका बनाया स्ट्रॉबेरी केक सब को पसंद आया एक मक्खी मुझे मक्खियों से चड़ है शू चड़ने की क्या बात है ममी पिग यह सिर्फ एक मक्खी ही तो है चलो जाओ मक्खी बिल्कुल हिलना मत ममी पिग यह उड़ जाएगी देखा तुमने तुम्हे कहा ता बस हिलना मत अरे चली जाओ बचाओ वोई इसे भगाओ भगाओ इसे उम्मीदे मक्खी डाड़ी को काटेगी नहीं दूर हटो छोटी से मक्खी नहीं डाड़ी मक्खी से बहुत ज्यादा तेज भाग रहे हैं इसके पहले की मक्खी वापस आजाए हमें केक खा लेना चाहिए ओ नहीं हम बत्तकों के लिए बचाना तो भोले गए मेरे ख्याल से वो चली गई है आपनी कहा तो था कि आप दौड़ेंगे और कस्रत करेंगे डाड़ी पिग लेकिन यकीन नहीं होता कि ऐसा किया अच्छा हुआ मैंने अपना स्ट्रॉबरी केक किसी तरह से बचा लिया रुकिए डैरी हमने बचा हुआ के बत्तकों को खिलाने का वादा किया है ओ तुम्हारी किसमत बहुत अच्छी है जलो डैरी को शुक्रिया कहो तुम्हारा स्वागत है हो हो गर जाने का समय हो गया बत्कों को गुढबाय कहो बाय बाय बत्तक तुमसे फिर मिलेंगे नाश्ता तयार है पेपा के चहरे पर लाल दाने निकलाए है मामी मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा तुम बिमार लग रही हो चिंता मत करो मैं डोक्टर ब्राउन बियर को बुलाता हूँ डोक्टर ब्राउन बेर बोल रहा हूँ पेपा की तब्य ठीक नहीं है उसके चहरे पर लाल दाने निकलाए है पेपा को आराम करने दो मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूँ पेपा को चेक करने डॉक्टर ब्राउन बेर आए हैं हेलो बेटा पेपा कैसी तब्यत है तुम्हारी मुझे ठीक नहीं लग रहा अपनी जबान जरा बाहर निकालो डरने की कोई जरूरत नहीं पेपा को तो सर्फ रैशेज आए हैं मुझे दवाई की जरूरत है रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे पर अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूं हाँ दीजिये ना इसका स्वाद शाय अधि तुम्हें पसंद चलो अब मुझ खोलो यक गंदी और कडवी बड़ी ही बहादुन लड़की हो तुम्हें दवाई बहुत अच्छे से ली पेपा को आराम करना चाहिए उसकी तबियत के बारे में मैं बाद मैं फोन करके पूछूंगा पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं हां हां जरूर आ सकते हैं यह रैस फेलेंगी नहीं गडबाः her 근데 uh brown bear मumy क्या मैं उच सकती हूं डॉक्टर ब्राउन बेर ने कहा है कि तुम्हे कुछ देर आराम करना है पेपा पर यह कितना बोरिंग है डॉक्टर ने यह भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोग आ सकते है जोसी शीप मुझ से मि मैं उसकी मम्मी को फोन करती हूँ हेलो मिसस पेग पेपा सुजी से बात करना जाती है हेलो सुजी हेलो पेपा, मेरी तबिया ठीक नहीं है एक्स्क्यूज मी, मुझे बहुत काम करना है हेलो हाँ ऐसा करो, वैसा करो, जैसा चाहे वैसा करो, गुडबाई पेपा को ममी पेग बन कर मज़ा रहा है लेकिन जॉर्च बोर हो रहा है माप करना डाडी पेग, बस पूरा होने वाला है लो, हो गया चलो डाडी पेग, ये आपके काम का समय है गुद्बाई मामी पिग और डाडी पिग गुद्बाई डाडी पिग गार्डन में खुदाई कर रहे हैं हेलो पेपा, हेलो जॉर्ज मैं पेपा नहीं हूँ, मैं मामी पिग हूँ और ये डाडी पिग है डाडी पिग यहाँ कुछ काम करने आए है आप बहुत अच्छे हैं डैडी पिग, थोड़ा ध्यान रखना, ये बहुत गहरा गड़्डा है उम्मीदें आप अपने अच्छे कपड़े पहन कर खुदाई नहीं कर रहे हैं डैडी पिग मैं भी खुदाई करना चाहती हूँ सब के लिए आइस क्रीम आइस क्रीम पेपा जोच तुम्हें खाने से पहले ये गंदे कपड़े उतार देने चाहिए मैं हूँ ममी पेग और ये है डैडी पेग तुम्हें यकीन है हाँ तो पेपा और जोच कहा है हम नहीं जानते ये दुख की बात है क्योंकि मैं उनकी मन पसंद आइस क्रीम यहां लाई हूँ अगर वो यहां नहीं है तो हम यहां है पेपा जोच तुम यहां हो हाँ ममी हम आप और डैडी बनकर खेल रहे थे तुमने सच में हमें बुद्धू बनाया डैडी क्या हम जाकर ममी के पास कंप्यूटर पर बैठ जाए हाँ लेकिन तुम उन्हें परेशान नहीं करोगे उन्हें बहुत सा जरूरी काम करना है शुक्रिया डैडी ममी पिक को आज बहुत सा जरूरी काम करना है ममी यह जोच और मैं आपके गोद में बैठ कर आपका काम देख सकते हैं हाँ अगर तुम चुपचा बैठो तो पैपा और जॉर्ज को ममी को कम्प्यूटर पर काम करते देखना पसंद है ममी क्या हम कम्प्यूटर पर हैपी मिस्स चिकन खेल सकते हैं हम हैपी मिस्स चिकन बाद में खेल सकते हैं लेकिन अभी मुझे काम करना है ममी क्या हम आपके मदद करें नहीं पेपा, तुम्हें कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए और जॉर्ज, तुम्हें भी कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए हाँ जॉर्ज, तुम्हें ये नहीं करना चाहिए पेपा, रुको माफ करने मैं सर्फ जॉक को बता रहे थे क्या ने करना चाहिए ओ डिएर कंप्यूटर तो यह सब नहीं करता है डाठी पीग लाठी पेग या भात है मंपीपी याद्य पेग आप प्रकु थीख कर सकते हैं जब तक आप कंप्यूटर ठीक करेंगे मैं लंच बना दूंगी ठीक है मॉमी पिग लेकिन मैं इन सब के बारे में ज्यादा नहीं जानता ऑँ शुक्रिया जाड़ी पिग जाड़ी पिग कंप्यूटर ठीक करने जा रहे हैं मुझे लगता है कि मैं इसे सिर्फ बंद करके फिर से शुरू कर दूँ डाड़ी पिग ने कंप्यूटर ठीक कर दिया हुले डाड़ी शरार्ती गंदे डाड़ी जरा ये सब कच्रा तो देखिये अकबार वो मेरे है चोकलेट वो मेरे है मिस्टर डाइनसौर डाइनसौर गोमने जाने से पहले हमें गाड़ी साफ करनी चाहिए ओ सही कह रही हो ममे पिग मामी क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं हाँ अगर तुम्हें करनी हो तो देखिये डाड़ी पिग गाड़ी धोने के लिए साबुन वाला गुनगुना पानी लाए डाड़ी पिग चट धो रही है ममी पिग बॉनेट धो रही है पैपा दरवाजे धो रही है जोज को खिड़किया धोनी है पर वो बहुत चोटा है बेचारा जोज मैं तुम्हारी मदद करती हूँ ओहो जोज ने अपना स्पांज मिट्टी के गढ़े में गिरा दिया जोज तुम गाड़ी को दुबारा गंदा कर रहे हो मैं मिट्टी को दो देती हूँ पैपा वो पानी गंदा है अफो पैपा ने गंदा पानी पूरी काड़ी के ऊपर फेंक दिया कोई बात नहीं हम बगिछे के पाइप से उसे दो देते हैं क्या मैं पाइप पकड़ सकती हूँ पैपा ने पाइप पकड़ी और डैडी पिग्न पानी शुरु कर दिया पानी कहाँ है वाहु आप पेपा लुको सॉरी मॉमी हुआ आइस्क्रीम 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 मिस रबिट आइस्क्रीम लाई है आइस्क्रीम गर्मी के दिनों में मिस रबिट आइस्क्रीम बेचती है मामी डैरी क्या जोज और में आइस्क्रीम कह सकते हैं अच्छा ठीक है वैसे भी अज बहुत ज्यादा गर्मी है क्या मुझे भी आइस्क्रीम मिलेगी सबको आइस्क्रीम पसंद है हलो मामे पिक, पेपा और जॉज, हलो मिस राबिट, आपको कौन से आइस क्रीम चाहिए, क्या मुझे कौन मिल सकता है प्लीज, हाँ जरूर मिल सकता है पेपा, थैंक यू, मेरे लिए और डाडी पिक के लिए भी वही देना प्लीज, और छोटी मिस्टर जॉज को क्या डाइनसौर, डाइनसौर, बद जोज, वो हर चीज के लिए डाइनसौर कहता है, पर अच्छी बात ये है कि मेरे पास डाइनसौर की आकार में एक कैंडी है, ये लो, डाइनसौर, जोज, बिगलने से पहले अपनी आइस कैंडी खतम करो, डाइनसौर, जोज को डाइनसौर क कि आइस केंडी इतनी पसंद है कि वो से खतम नहीं करना चाहता थांक्यू मिस्स राबिट सब मज़े करो जोज मुझे लगता है तुम्हें अपनी आइस केंडी खतम करनी चाहिए पिखलने और जमीन पर गिरने से पहले जोज की डानोसौर आइस केंडी पिखल कर जमीन पर ग गर्मी है कि डैडी पिक सो गए डैडी पिक को गर्मी लग रही है चलो उनों ठंदा करने के लिए पर पानी डालते है अच्छा इडिया है पैपा क्या हुआ क्या हुआ आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे इसलिए हमने आप पर पानी डाला ओ अच्छा थैंक्यू पैपा देखो पानी के गड़े चलो जो जूते पहनो पानी ठंदा है ये बहुत या चार गर्म है आराम से आप इने शुरुवात की जाड़ी पे हे अब और कितना छिडगोगी रहा है डाडी मुझे बीच पर आना बहुत पसंदें पेपा जोज को बीच पासंद है सभी को बीच पहुत पसंद है परिपा जोज क्या तो मिन चीजों के साथ रेट में खेलना चाहोगे हाँ ममी खेलेंगे डाड़ी डाड़ी क्या हम आपको रेत में छुपा सकते हैं अब ही प्लीज डाड़ी ओ चलो ठीक है ये ये पार जॉर्ज डाड़ी पिक को रेत में छुपा रही हैं अराम से हो गया अब आप नहीं निकल पाओगे मेरा सर थुड़ा गर्म हो रहा है क्या मुझे स्ट्राव हेट मिलेगी ठीक है पहले प्लीज बोलिये प्लीज मुझे स्ट्राव हेट मिलेगी जरूर मिलेगी डाड़ी अब ठीक है अब मुझे थुड़े नीन दा रही है जोर्ज चलो रेत का महल बनाते है पेपा और जॉज रेत के महल बना रहे हैं जॉज पहले रेत को बाल्टी में डालते हैं ऐसे फिर बाल्टीों को उल्टा करते हैं और ऐसे करते हैं फिर बाल्टी को उठाते हैं देखो बन गया एक रेत का महल बन गया और एक रेत का महल पेपा, जोर्ज, घर जाना है, अपना सारा सामान लेकर आओ चलो देखें कि हम कुछ भूले तो नहीं अमी पिग ने पेपा को तैयार किया है और डाड़ी पिग पेपा की प्रैक्टिस में मदद कर रहे है तो बताओ पेपा, तुम्हें क्या बोलना है? मैं हूँ लिचल रेड राइडिंग हो बहुत अच्छे, उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूँ मैं दादी से मिलने जा रही हूँ शाबश पेपा डाड़ी डॉग बनेगा बड़ा भेडिया दादा डॉग और ममी डॉग प्रैक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं मैं हूँ बड़ा बुरा भेडिया बोलने के बाद हसना नहीं, डानी तुम्हें डरावना लगना चाहिए देखो मैं कैसे करता हूँ मैं हूँ एक बड़ा बुरा भेडिया और मैं तुम सबको खा जाओंगा देखो हाँ, सच मुझ बहुत डरावना था पेड्रो पोनी शिकारी बनने वाला है वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा मैं एक शिकारी हूँ और पेड्रो थोड़ा शर्मीला है तुम कहना मैं तुमे भगा देने वाला हूँ बड़े बुरे भेडिये मैं तुमे भगा दूँगा बुरे भेडिये शाबाज पेड्रो रिबेका रैबिट दाधी बनने वाली है मैं क्या बोलू ममी देखते हैं, नाटक के शुरुवात में बड़ा बुरा भेडिया तुम्हें अलमारी में बंद कर देगा नाटक के अंत में तुम्हें शिकारी बचा लेगा और तुम कहोगी थैंक यू कहो थैंक यू थैंक यू बहुत अच्छे, रिबेका स्कूल में नाटक देखने सभी आए है आप सभी का स्वागत है हम पेश कर रहे हैं तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से प्लीज, प्लीज, कलाकारों की फोटो लीना मना है ऐसा मत कीजे ये सारे चीजे कई साल पहले रानी इस्तमाल करती थी ये है रानी की खास गुरसी उसे सिंघासन कहते है बहुत सुन्दर है ये है रानी की ड्रेस कितनी प्यारी है देखो पेपा, ये है रानी का सोने का मुकुट वाव, बहुत सुन्दर है ममी, रानी का टीवी कहा है पेपा, उस समय टीवी नहीं होते थी टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे? नहीं, उस समय कंप्यूटर भी नहीं थे वो दिन भर क्या करते थे मामी, अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है यामी क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा? हाँ और केक प्लीज अभी ला कर देती हूं चलो अभी सब लोग आ रही हूं डैडी डैडी, मैं हूं रानी पेपा मुझसे बात करते हैं वक्त आपको जुकना होगा मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबो और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैडी हूं ये तो बड़ा मज़ेदार काम होगा अहां, बड़ा ही मज़ेदार काम है ये और ये कौन सा कमरा है? ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? जोर्च, ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर डाइनसौर का है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं दिख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा वो बहुत ही बड़ा है वाँ ये असली डाइनसौर की हट्डियां है जो आज मैंने तुमें हिलते हुए देखा पहले से शुरू करो पकड लिया मैं चीद गई लेकिन लेकिन मैं रेडी नहीं थी रूल्स के हिसाप से मैं जब चाहूं हिल सकती हूँ है ना जोर्च अब चतुर लोम्री बनने की बारी क्लोई की है पेपा और जोर्च को बिना हिले रहना होगा पेपा मैंने तुमें हिलते हुए देखा फिर से शुरू करो ये गलत है तुमने बहुत देर तक देखा रूल्स के हिसाप से मैं जितनी देर चाहूं देख सकती हूँ दुबारा शुरू करो जोर्च जीत गया क्या हम कोई और खेल खेले? हाँ पर वो बड़ो का गेम होगा तो ही मैं बताती हूँ मेरा फेवरिट गेम खेलते हैं वो बड़ो का ही खेल है जोर्च क्या तुम्हें पेपा की फेवरिट गेम पता है? पेपा का फेवरिट गेम है मिट्टी के गड़ों में उपर मीचे कूदना जोर्च अगर तुम्हें गड़ों में कूदना है तो तुम्हें जूते पहनने होंगे ये लो, मैं तुम्हारे लिए भी जूते लाई हूँ, क्लोई मिट्टी के गड़ों में कूदने के लिए मैं बहुत बड़ी हूँ ओ, मैं भी जोर्ज को मिट्टी के गड़ों में कूदना बहुत पसंद है असल में पेपा को गड़ों में कूदना बहुत पसंद है पर उसे क्लोई को दिखाना है कि वो बच्ची नहीं रही मैं देख रहा हूं कोई गड़ों में कूद रहा है ममी पिक और डाडी पिक को भी मिट्टी को गड़ों में कूदना बहुत पसंद है ये मज़ेदार दिख रहा है हां वो तो है शायद ऐसा कोई रूल है जिसके मताबिक बड़ी लड़्या भी मिट्टी के गड़्ों में कूद सकती है हां यह अच्छा रूल है चलो रीस लगाएं पैपा और क्लोई को मिट्टी के गड़्ों में कूदना बहुत पसंद है सब को मिट्टी के गड़्ों में उपर नीचे कूदना पसंद है बड़ी लड़कियों को भी कितना शोर मचा रहे हूँ खतब हुआ अब हमें थोड़ी शांती मिलेगी यह क्या है यह दाथ है यह कहां से आया पैपा तुमें जाकर आइने में देखना चाहिए यह तो मेरा दाथ है यह कैसे गिर गया फिक्र मत करो पैपा यह दूद का दाथ है वो तो गिरते ही है नया दाथ आज आएगा ना ममी हाँ जरूर आएगा पैपा इसका यह मतलब है कि आज टूद फैरी तुमसे मिलने आएगी टूद फैरी हाँ टूद फैरी अगर तुम अपना दाथ तक यह के नीचे रखोगी तो टूद फैरी आएगी टूथ फेरी तुम्हारा दांट ले कर जाएगी और उसकी जगह वो एक चमचमाता सिक्का रखेगी जब मैं बड़ी होंगी मैं टूथ फेरी बनूँगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तो तुम क्या बनोगे जॉर्ज ताइनसोर एक ताइनसोर चल्डी करो जॉर्ज सोने का वक्त है नहीं तो हम टूथ फेरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जॉर्ज अपने दांट ब्रश करते हैं पेपा तुम क्या कर रही हो मैं अपना दांट प्रश कर रही हूँ ताकि टूथ फेरी के लिए वो अच्छा और साफ हो पेपा जल्ड से जल्ड सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दांट तक्ये के नीचे रखती है टूथ फेरी के लिए गुड़ नाइट पेपा और जॉज़ लेकिन पेपा के जूते कहीं नहीं मिले पेपा के जूते खो गए अब मेरे पास बहनने के लिए कोई जूते नहीं है बिचारी पेपा तुम्हारी जूते पुराने हो गए थे हम नए जूते ले आएंगे क्या मेरे नए जूते लाल होंगे ममी बिल्कुल लाल होंगे जोज मैं नए लाल जूते लेने जा रही हूँ ममी पेपा मिस राबिट्स के जूतों के दुकान में है हलो मिस राबिट हलो ममी पेपा के लिए नए जूते खरीदने हैं प्लीज लाल जूते जरूर हमारे पास तुम्हारे लिए कुछ प्यारे जूते हैं पैपा लाल जूते प्लीज बिल्कुल लाल जूते वाव नए लाल जूते जॉर्च और डैडी पिग ड्राट्स खेल रहे हैं ओ शाबाज जॉर्च डैडी डैडी डेखिए यह लाल है ओ हां यह लाल है मामी आपको अच्छे लगे मेरे नए जूते हां पैपा इनमें तुम बहुत स्मार्ट लग रही हो जॉर्च तुम्हें मेरे नए जूते अच्छे लगे सबको पैपा के नए चूते अच्छे लगे मुझे अपने नए जूते इतने अच्छे लगे कि मैं उन्हें कभी-कभी नहीं उतारूंगी ये नहाने का समय है पैपा ने नहाते हुए भी अपने नए चूते नहीं उतारे हैं पैपा ने अपना पैजामास पेहन लिया लेकिन उसने अभी भी अपने नए जूते पेहन रखे है पैपा बिस्तर में भी अपने नए जूते पेहनना चाहती है पैपा क्या तुम पक्का अपने जूते नहीं उतारना चाहती मैं अपने नहीं जूते कभी नहीं उतारूंगी म गुड नाइट मेरे छोटे बच्चो मैं ना आपको बताऊंगी ना जॉज को ना डाड़ी को ये एक सीक्रेट है जॉज ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है ये खाली है इसके अंदर रखने के लिए मुझे कुछ ढूणना है जॉज पेपा की मदद करना चाहता है नहीं जॉज सिर्फ मुझे पताऊगा बॉक्स में क्या है जब तक मैं पसंद करू तुम बाहर इंतजार करो पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीक्रेट चीजें पसंद किये अब मेरा सीक्रेट बॉक्स भरा है जॉज तुमें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए जॉज को जानना है कि पेपा के सीक्रेट बॉक्स में क्या है अगर तुम चाहो तो गैस कर सकते हो जॉज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में एक डाइनसौर को रखा है ओहु जोज, तुम हमेशा हर चीज को डाइनसौर ही कहते हो और मैं तुमें बता दू एक डाइनसौर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैच सकता जोज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्या है डैडी पिग एक तस्वीर साफ कर रहे है डैडी ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है ममी ने इसे मेरे लिए बनाया है ये बहुत अच्छा है पैपा इसके अंदर क्या है ये एक सीक्रेट है जोज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं बता पाया क्या मैं कोशिश करूँ हाँ क्या तुमने मेरा चश्मा अंदर रखा है नहीं आपका चश्मा तो आपके सिर पर है वो है अब भी ना डैडी अब अपना हाथ हिलाओ उपर और नीचे और अपनी जीब बाहर निकालो और अब अपनी आखे बंद करो और तेजी से घूमो सिर्फ तीन बार पैबा के नए इलाज ने भी काम नहीं किया जौर्ज को अभी भी हिच्किया आ रही है मैं जानती हूँ हिच्कियों का इलाज बिमार पिगी को एक शौक दिया जाना चाहिए जोज मैं तुम्हें डराने वाली हूँ लेकिन तुम्हें याद रखना यह सिर्फ एक खेल है और इससे तुम्हारी हिच्किया बंद हो जाएंगी याद रखना, यह सिर्फ डराने का खेल है पैपा, तुम्हें जॉच की साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए, यह बहुत छोटा है माप करना ममी, मैं जॉच की हिच्किया रोकने के कोशिश कर रही थी जॉच की हिच्किया बंद हो गई डैडी पे एक जॉच के दो गिलास लेकर आते है जॉच, इस तरह पीओगे तो फिर से हिच्किया लग जाएंगे मैं उतनी छोटी नहीं हो जितना जॉच, मैं अपना जॉच बहुत जल्दी पी सकती हूँ कर भ्पना जॉच, बहुत की हिर्ण तुम बिना बैलेंसर के चला पाओगी हां ठीक है पैपा इसे निकाल देते हैं डैटी पिक पैपा की साइकल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं क्या तुम सच में बिना बैलेंसर के चला पाओगी हां मुझे नहीं लगता तुम चला पाओगी मैं चला सकती हूं हां हां इसमें हसने जैसा क्या है बिना बैलेंसर के साइकल चलाना आसान नहीं होता मैं तुम्हारी मदद करूं पैपा हां डैरी प्लीज ठीक है रेड़ी कि टूढ़ना मत जबराओ मत मैं पकड़े हु। रहूं घा रहे हैं तो कि देन्सलों आक चला कॉड़ना रही है। तूम तो कितनी देर शें अपने आप चला रही है। सच में तुम सच मुझ बहुत अच्छा चलाती हो सच में ओ मैं चला सकती हूँ देखो मुझे देखो मुझे मैं साइकल ठीक साच चला सकती हूँ देखो मैं बिना बैलंसर के साइकल चला सकती हूँ देखो मुझे देखो डारी के पंकिन की तरफ रिस लगाएंगे पेपा मेरे पंकिन का ध्यान रखना मजीद चाहूंगी पेपा नहीं देख रही कि वो कहां जा रही है पेपा ने तो डैडी पेग के पंकिन की चट्नी बना दी सौरी मैंने आपका पंकिन तोड़ दिया डैडी पंकिन की चिंता मत करो ज़रूरी यह है कि तुम ठीक ठाक हो आगे से ध्यान रखना कि किस तरफ जा रही हो जोर्ज मुझे मदद चाहिए मैं चॉक्ले चिप कुकीज बना रही हूँ जरा बोल में से चक कर बताओ जोर्ज कर को कुकीज बनाने में ममी की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैपा के साथ खेर नहाज ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मत्या Peki को prone बनेगा जोर्श पैपा और सूजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जॉर्ज को भी पैपा जॉर्ज की धड़कन सुनती है जॉर्ज अब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुझे खुलो प्लीज सूजी जॉर्ज का टेंपरेचर चेक करती है ओ दियर तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैड़ी बिग जॉर्ज को देखने आये है ओ नहीं क्या हुआ है जॉर्ज को चिंता मत कीजिए यह सिर्फ खेल है जॉर्ज हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम मरीज से मिल सकते हैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए वरना वो ठक सकता है कुकीज हाँ यह जॉर्ज के लिए है यह उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुद्गुदी होती है मैं इसके गुड़गुड सुन सकती हूँ ओ डियर मुझे नहीं लगता इसमें से ऐसी आवाज आनी चाहिए जॉर्ज भी बजाना चाहता है इससे ऐसे पकड़ो जॉर्ज यह आवाज भी ठीक नहीं लगती है कि वाइलन बजाना बहुत मुश्किल है पैपा लगता है तुम ये टिन ड्रम हो जा सकती हो शुक्रिया डाडी ये आवाज ठीक है पैपा को ड्रम बजाना अच्छा लगता है बहुत अच्छे बहुत Well It is यह डैडी पेग का पुराना अकॉर्डियन है मैं यह ममी पेग के लिए बजाता था जब हम पहली बार मिले थे ओ डैडी पेग मुझे यह धुन याद है जोर्ज भी अकॉर्डियन बजाना चाहता है तुम बजाओगे जोर्ज ऐकोर्डियन काफी मुश्किल है जो अक्रो्डियन बजाना उतना ही मुश्किल है जितना की मेरा ड्रम ठीक है जो जो आओ ज्याज अकार्डियन बजाने के लिए अभी थोड़ा चोटा है डाड़ी इस बॉक्स में और कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं बस यह हॉर्म क्या मैं बजाओं तुम्हें इसे बहुत जोर से बजाना होगा इसकी आवाज ठीक नहीं लगती यह बिल्कुल नहीं बचता मुझे लगता है मैं इसे बजा सकती हूँ इसकी आवाज सच में अच्छी नहीं है हो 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 शायद इसके लिए कोई बड़ा और ताकतवर चाहिए मेरी तरह है यह आवाज भी अच्छी नहीं है डाड़ी पिग पेपा और जोज हॉल को सजा रही है मजा रहा है दादा और दादी पिग ममी पिग का बर्थडे मनाने आए है हैपी बर्थडे ममी पिग क्या तुम अंदर नहीं आ रही ओ मैं अभी अंदर नहीं आ सकती डाड़ी पिग पेपा और जोज मेरे बर्दे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे है ओ अच्छी बात है बाद में मिलते हैं बाई ममी क्या अब अब अंदर आना चाहोगी हाँ बिलकुल आओंगी आखे बंड करो अपनी आखे बंडी रखो ममी एक दो तीन अपनी आखे खोलो कितना प्यारा सप्राइज है ये चलो अब कैंडल्स बुझाओ और विश मांगो ममी ममी अपना गिफ्ट खोलो कैस करो इसमें क्या है मुझे नहीं पता तो खोलो और देखो ये तो बहुत ही खुपसूर अड्रेस है वाँ अब खुपसूरत हो ममी अब इसे पहन कर किसी अच्छी जगा पर जाना चाहिए ये क्या है दो टिकेट्स आज रात के फिल्म की चलो चलें तांक यू ममी पिक को फिल्म देखना पसंद है मैं और दादी पिक बच्चों को घर पर समहल लेंगे हुजे कितना अच्छा बर्दी है लगता है मैं दुनिया की सबसे लखी ममी हूँ और खुपसूरत भी तुम इसे और उपर उच्छा सकती हो ममी पिक जब अपना पैंकेक उच्छालोगी तब मुझे दिखाने का चांस तुम्हें मिलीगा डादी पिक सिरॉप प्लीज अब यूप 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 ममी पिक के लिए है हुरे अब भी उन्हे ज्यादा उच्छा नहीं उच्छा रही ममी पिक अगला पैंकेक आपका ही है डादी पिक तो अब आप ही करके बताईए बहुत यूमी है अब सब की नजर मुझ पर हो एक अच्छा पैंकेक बनाने का राज उसे हवा में उपर उच्छालना होता है एक दो और तिन पुद्दु डाड़ी मैंने कुछ ज्यादा ही उपर उच्छाल दिया अब क्या करें ये तो आखरी पैंकेक था इसे नहीं चलाना बहुत यह असान है ओफो डाड़ी पिक अपने पैंकेक तक नहीं पहुच पा रहा है अब फिक्र मत करो डाड़ी पिक शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ चलो उपर चले बच्चो ममी पिक क्या प्लान बना रही है तीन की गिंती होने पर हम सबको ऊपर नीचे कूदना है ठीक है एक, दो, तीन, कूदो यह सब कर क्या रहे है काम हो गया अब डाड़ी पिक को उनका पैंकेक मिल गया डाड़ी के सिरप पैंकेक है आपके पैंकेक पर सिरप डाड़ी पिक? ठीक है टालू एक स्लीपी प्रिंसेस बहुत पहले की बात है एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी और उसे कहते थे स्लीपी प्रिंसेस डाड़ी उसे ऐसा क्यों कहते थे? यह मैं बात में बताऊंगा क्या स्लीपी प्रिंसेस बहुत सुन्दर थी? हाँ, बहुत सुन्दर उसे अपने आपको आईनी में देखना बहुत पसंद था ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ उस महल में और कॉन-कॉन रहता था? अब, वहाँ अब उस महल में रहते थे एक चोटा सा प्रिंस क्वीन ममी और केंग डाड़ी बिल्कुल वह सभी साथ रहते थे क्या केंग डाड़ी का भी पेर बड़ा था? बिल्कुल नहीं, वह तो हैंडसम थे मेरी तरह और हाँ, वहाँ पर एक ड्रागन भी था डाइनिसार डाइनसार? अरे हाँ, वह ड्राइगन नहीं था वह डाइनसवर था बाहर एक बड़ा भयांकर डाइनसवर था अहो, जहएँ वह दियानक नहीं था है ना, डाडि-पेश सौरी, जोर्ज, नहीं वह डाइनसुर बहुत तयालू- था वो सिर्व खास खाता था डाडी पेग ओपस, सौरे, मैं भी डाइनासोर बन गया डाडी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे वही तो बता रहा हूं वो क्या हुआ, शाम हो गई तारे और चान दिखने लगे और सब को बहुत मींद आने लगे मुझे लगता है अंकल पेग हमेशा की तरह लंच खाने के बाद सो जाएंगे डाडी पेग, आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए खास कर बच्चों के सामने पर सही तो है, अंकल पेग बहुत ज्यादा खाना खाते हैं और जोर-जोर से खराटे मार कर सो जाते हैं, ये ऐसे पेपा, चोज, मैंने जो कहा वो सब भूल जाओ ठीक है, डाड़ी पेपार वसका परिवार अंकल पिग और अंटी पिग के घर पहुच गए है हलो, अन्टी पिग, हलो, अंकल पिग हलो हलो, कैसे है, आप बिलकुल ठेक हो, तुम कैसे हो अंकल पिग डाड़ी पिग के भाइए Chloe Pig, Peppa and George की बेहन है हेलो, Chloe हेलो, Peppa, हेलो, George मुझे तुम्हे कुछ दिखाना है हमारे लिए रुको ये है मेरा नया कटपटली यानि पपेट थियर्टर मेरे टैडी ने मेरे लिए बनाया है वाँ मैंने दो पपेट्स पहले ही बनाये है इसका नाम है Chloe हेलो, मैं हूँ Chloe Pig और ये है मेरे डाडी अंकल पेग हेलो, Peppa, मैं हूँ अंकल पेग क्लोई, क्या मैं और जोज भी पपेट्स बना सकते हैं हाँ क्लोई पपेट के आँखे पेंट कर रही है मैं मू बनाओ हाँ, बनाओ मेरा नाम पेपा है जोज, तुम्हें कौन सा पपेट्स बनाना है डाइनसार क्या, डाइनसार जोज हर चीज के लिए डाइनसार ही कहता रहता है ठीक है, डरावना डाइनसार पपेट्स बनाते है प्लोई जोज के लिए डाइनसार बना रही है इसे नुकीले दाच चाहिए ऐसे डरावना डाइनसौर दादा पेक तीज चलिए ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा जाएंगे हम बाद में तेज जाएंगे दिखिए इक और बोट यह दादा डॉग वो डानी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आएंगे कैसे हो डादा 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 ये पुरानी बोर्ट तुम्हारी जंग लगी बाल्ते से ज्यादा तेज चलती है दादा पिग ओ अच्छा तो चलो समुद्री डॉग रेस लगा कर देखते हैं हरने के लिए तयार हो जाओ पाने पिग आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिग कहा आपने पहले उने समुद्री डॉग का दादा आपको सौरी बोलना चाहिए अगर उसने पहले सौरी बोला तो बोलूगा दादा, अपने दोस दादा पिग को सौरी बोलिये, वो आपके बेस्ट फ्रेंड है ना? नहीं, वो पानी पिग है, और मेरी बोट उसकी बोट से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुदरी डॉग, अगले बिच तक रेस लगाते हैं तो चलो, तीन तक गिनते हैं एक, दो, तीन तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़के दिखाओ पाने पे समुदरी डॉग बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं पपेर सकते है मैं जीत गया ओ, यह क्या, दादा पिक की बोर्ट का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की, कैप्टन दादा शाद मैंने कुछ जाधा ही तेज चला दी नहीं, जोर्ज, लिस्ट पर अगली चीज है, प्याज प्याज, अभी याद आया मामी ये रहे शाबाश एक, दो, तीन, चार, प्याज शाबाश, अपने लिस्ट की लगभग सारी चीजे मिल गई लिस्ट की बस एक ही चीज बची है पॉधा, क्या ये लिस्ट में है? नहीं, नहीं, जोर्ज, लिस्ट पर आखरी चीज फल है कोई बात नहीं, जोर्ज, तुम फल चुन सकते हो फल कहां है? वह अपर वहाँ सेब हैं, केले हैं, संत्रे हैं और एक बहुत बड़ा तर्बूज भी कौन से फल्लें, जोर्ज? सेब? संत्रे? केले? तर्बूज इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं टमाटर, नूडल्स, प्यास, तर्बूज, चॉकलेट केक चॉकलेट केक? चॉकलेट केक? क्या ये लिस्ट में है? पैपा, क्या तुम ने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा? नहीं मामी. जॉज, क्या तुम ने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा? नहीं. मैंने भी तो नहीं रखा. फिर किस ने रखा? मुझे लगा पुटिंग के लिए अच्छा होगा. डाडी पेग. शरारती डाडी. सॉरी, लेकिन ये कितना यमी लग रहा है ना? यमी तो लग रहा है. ओ, हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था. चॉकलेट केक. हुराए! डाडी, जादूई खिर्कियों को नीचे कर दो. नीले बटन से क्या होता है, डारी? उझे नहीं पता. चलो, देखते हैं. बुझे ये नहीं कारी पसंद है. क्या हम इसे रख सकते हैं? नहीं, हम इसे नहीं रख सकते, पैपा. हमने बस ये आज के लिए ली है. ओ, नहीं, लगता है बारिश होने वाली है. तो मैं छट उपर कर देता हूँ. तो, कौन सा बटन कहा था उन्होंने? मैं कितना बुद्धू हूँ. ये रहा वो बटन. नई कार ने डाड़ी पिक पर पानी उच्छाग दिया. वो तो डाड़ी, वो गलत बटन है. तो ये बटन रहेगा. उपस, ये तो नई है. तो ये रहेगा. डाड़ी पिक भूल गए हैं कि कौन से बटन से चट उपर होती है. ये गाड़ी शायद मुझे पसंद नहीं करती है. हम लाल बटन दबा कर देखते हैं. हुरे! लेकिन बारिश अब रोग गई. क्या फिर से चट नीचे कर दे? क्यों नहीं. लेकिन कौन सा बटन था? लाल बाला! हुरे! हुरे! दादा डॉग ने गाड़ी को ठीक कर दिया. तुम्हारी गाड़ी ठीक हो गई. हुरे! थैंक यू दादा डॉग, ये रहे तुम्हारे पैसे. थैंक यू टैड़ी पिग. गुडबाई! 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 बाई-बाई! अच्छा हुआ, हमें अपनी कार वापस मिल गई. मुझे नई गारी अच्छी लगी, लेकिन अपनी गारी ज्यादा अच्छी लगती है. और मुझे लगता है कि हमारी गारी भी हमें बहुत पसंद करती है. है ना? मामी, मामी, हम सब ने हंसो की तरह डांस किया. पेपा ने बहुत अच्छा किया. मैंने बहुत नजाकत से और सुन्दरता से डांस किया. शाबाश. मैं आपको दिखाऊं मैंने कैसे डांस किया. पहले घर चलते हैं. फिर तुम डाडी पिक को और जॉज को और मुझे दिखाना. बाइ बाइ. पेपा और ममी पे घर आ गए हैं. टैडी जोज मैं आपको दिखाऊंगी बैले कैसे करते हैं. क्या वो मुश्किल है? मेरे लिए तो बहुत आसान था. पर आपके लिए जोज और ममी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा. पहले हमें चाहिए म्यूजिक. गुट. अब जोज, टैडी और ममी आप वैसा कीजे जैसा मैं करती हूँ. माडरिम गजेल ने मज़िदार शब्द बोले. पर असल में सिर्फ गुटनों को मोड़ना होता है और जोग करना है. पटी शित है. डाडी, आपको वो शब पता है. हो हो, क्योंकि ममी पिक और मैं बैले करते थे. साफधानी से डाडी पिक. हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैटिजर. मुझे शाइड ठीक से याद नहीं रहा. पुद्द डाडी पेग. शाइड हमें पैपा को ही बैले करते देखना चाहिए. हाँ, मैं उसमें सबसे अची हूँ. मैं खुबसूरत हंस हूँ. पैपा, जॉर्च, क्या तुमने बगीचे से अपने सारे खिलोने लाए? टाइनिसर। अच्छा है, मिस्टर डाइनिसर। सुरक्षित हैं. टेडी, मैंने टेडी को वही पर छोड़ दिया, वो गीला हो जाएगा. बुचमत करो, पैपा, टैडी पिक तुम्हारा टेडी ले आएएंगे. जल्दी करो, टैडी पिक अभी बारिश होने वाली है. मुझे तूफानों के बारे में सब पता है. अब बारिश ऐने में बहुत वक्त है. मुझे लगा ही था, बारिश होने में अभी बहुत वक्त है पेचारा टेडी, पूरा भीग गया हाँ, बेचारा टेडी, चलो उसे सुखाते हैं पेचारा टेडी ये लो टेडी, तुम सुख गये पर बेचारे टेडी का क्या, मैं भी तो भी गया हूँ ओ, सॉरी डाडी पेग, आपको भी सुखा देते हैं ये देखो डाडी पेग, बिल्कुल सुख गये पारिश का पानी घर के अंदर आ रहा है फर्ष गीली हो रही है अरे बाबरी, अब हम क्या करेंगे डाडी पेग? शिंता की कोई बात नहीं डाडी पेग बूंदें कठा करने के लिए बाल्टी का इस्तमाल कर रहे है शाबाज डाडी पेग बहुत ही आसान था यह क्या जल्दी पानी चमाका नेकले कुछ और लेकर आओ बहुत अच्छे पेपा बहुत ही आसान था मामी मुझे बहुत डेर लग रहा है डरो मत बच्चों कुछ नहीं होगा हर एक चमक और शोर के बीच गिंती करते हैं और ज्यादा गिंती करने से तुफान दूर चला जाएगा अब कौन है मैं हू मामी पेग क्या तुम्हारे पास महमानों के लिए जगा है आपको सीक्रिट कोड बताना होगा उसके बाद ही आप अंदर आ सकती है अच्छा जी और वो सीक्रिट कोड क्या है मुझे आपके कान में बताना होगा सीक्रिट कोड है डाडी का बड़ा पेट ओ अच्छा सीक्रिट कोड बताएए डाडी का बड़ा पेट नहीं जवाब डाडी का बड़ा पेट मुझे लगता है यह सेक्रेट कोर बहाती बक्वास ममी आपको अंदर आने से पहले जूते उतारने होगे हाँ पेपा डाडी आप यह अंदर आ सकते हैं सीक्रेट कोड बताये डाडी क्या मेरे लिए अलग सीक्रेट कोड हो सकता है नए नए तो ठीक है डाड़ी का बड़ा पेट जवाब अब अप अंदर आ सकते हैं डाड़ी अपने जूते उतारिये मुझे नहीं लगता मैं दरवाजे से अंदर आपाऊंगा क्यूंकि आपका पेट बहुत बड़ा है एक काम करते हैं डाड़ी पिग उपर से जा सकते हैं पेपा, जॉर्ज, ममी पिग और डाड़ी पिग सभी ट्री हाउस में हैं दादी मुझे ट्री हाउस बहुत पसंद है मुझे कभी बाहर नहीं आना अच्छी बात है पेपा क्या तुम्हें मेरे घर पर मुझे मिलने नहीं आना नहीं मुझे नहीं आना तो फिर कुकीज जो मैंने घर पर बनाई हैं वो हम दूनों ही खा लेते हैं कुकीज पेपा ने परियों की राजकमारी की ड्रेस पहनी है और जोर्ज ने डानसौर की ड्रेस पहनी है यह है पेपा के दोस्त यानी क्याट, सुजी शीव, डानी डॉग, रबेका राबिट और पेडर पोनिंग सुजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सुजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो? मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो फ्रेंशी टेस आली नर्स हूँ हेलो बहुत अच्छे अरे वा, यह कौन आए है मैं हूँ पाइरेट मुझसे सब डरो मैं जादूगरनी हूँ मैं तुम्हे मेंडग बना सकती हूँ नए मैं एक जोकर हूँ बहुत अच्छे तुम क्या बनी हूँ रिपेकर रबिट मैं काजर हूँ बढ़िया अंदर आ जाओ एक फेरी प्रिंसेस और डाइनोसर तुम सब से मिलने के लिए कैसे हू दोस्तो हेलो सुजी मैं हू राज कुमारी पेपा तुम हे मुझ से जुर कर बात करनी चाहिए हेलो राज कुमारी मैं हू नर्श सुजी मुझ खोलकर कहिए आ आ मैं हू जोकर कुछ मजेतार करो रिबेका, तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो? मुझे गाजर पसंद है दाइनिसौर पापरी, तरावना, डाइनसौर पेपा आइने में खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आइने, बताओ सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हेलो, मैं परियो की राज कुमारी हूँ